बर्तमानवी प्लास्टिक से बने डोने बपतल परेवन के लिए घातत साबित हो रहे हैं विवाशादियों बखास समारों में हजारों लोगों को पतल पर ही खाना प्रोसा जाता है पतल पहाड की ऐसी थाली है इसमें खाना खाने का मज़ा ही कुछ और है जंगल में टोर नामक बेल में लगे पत्तों की ये पत्तल परहवन मित्र थाली भी है पत्तल के बिना मंडियाली धाम का स्वात तो फी का रह जाता है पहाड़ी की ये पत्तल टोर नामक बेल के पत्ते से बनती है ये बेल मध्यम उंचाई बाले मंडी कांगडाब हमेरपुर मंडी जिला की ग्रानलप पंचायत व स्लापट में लोग पत्लों का कारुबार सबसे अधिक करते हैं हलांकी जिला के अधिकांश गाउन में एक दो परिवार ऐसे पेशे से जुड़े हैं जो विबाशादियों में पतलों की आपूर्टी करते हैं उन्हें स्थानी पोली में दशाली कहा जाता है ये लोग घास्प बास के तिनकों से पत्तों को जोड़ कर पतल का रूप देते हैं द्रंग हलके की ग्रांड पंचायत के 6 काओं में 100 से अधिक परिवारों की रोजी रोटी का जरिया पतले ही हैं ये लोग सुबा जंगल की और निकल जाते हैं और टौर के जुर्मुट से पत्तों समेथ छोटी-छोटी टहनियों को निकाल लेते हैं इनका बोश बीट पर उठा का तीन से पांच किलोमीटर की बनाई जाती है इन इस्थान ये बोली में बीडी कहा जाता है पतले तयार होने के बाद बिपारी घर से ही 50-100 रुपए सेंक्रे के हिसाफ से पतले खरेद लेते हैं ये पतले मंडी शहर के गांदी चौंक के सामने पीपल के थड़े के नीचे पहुंचती हैं वहां इनके ही ल इंदर नगर के हरवल गार्डन प्रभारी डॉक्टर सुनेल पठानिय कहते हैं कि इसमें लगी फंगस हानी कार्क नहीं होती है एक तरह से मुलायम होने बाले तोर के पत्तों को बतोर नैपकिन भी इस्तिमाल के जा सकता है तोर के पत्ते शांदी दायक पर लज़दार होते हैं यह बज़ा है कि इनसे बनी पत्तलों पर बोजन खाने का आनद मिलता है अन्ने पेड़ों के पत्तों की तरह टोर के पत्ते भी गड़े में डालने से दो से तीन दिन के अंदर गल चर जाते हैं लोग इसका उप्योग खेतों में खात की रूप में करते हैं सैंक्रो हमारा काम जो है ठप हो गया है और हमें कुछ भी प्रेट नी मिल रहा है और ऐसे बैठे हैं